हेलो फ्रेंड्स, मैं ओम लोचन Skilled Hindustan से आपका स्वागत करता हूँ। देखिए, आज के समय में जब आप इलेक्ट्रीशियन या आप सुपरवाइज़र या आप इंजीनियर बनते हैं तो एक तो आपको एक मेल लिखना बहुत ज़रूरी है। क्यों मेल लिखना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि आप एक सुपरवाइज़र लेवल पे हैं, आप एक इलेक्ट्रीशियन पे नहीं है, आपकी पोस्ट बढ़ गई। आज उसी चीज़ को बढ़ाने के लिए हम आपके सामने एक ये लाए हैं कि मेल को कैसे लिखा जाए। मेल को लिखने के तरीके आपको आने चाहिए, आप किसको मेल लिख रहे हैं, कैसे लिख रहे हैं। तो ये हमारा कोर्स उसी को करने के लिए, उसी चीज़ को बताने के लिए आपके सामने मैं लाया हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप मेल लिखने का तरीका क्या होता है। मेल लिखने के तरीके के लिए आपको पहले तो सबसे पहले आपको क्या लिखना है ये आपको सोचना चाहिए कि भाई आप किसके बारे में क्या चीज़ लिखना चाह रहे हैं। वो आपका एक सब्जेक्ट है, this that is called subject. Subject क्या होता है आपका? सब्जेक्ट किस चीज़ के बारे में आप लिखना चाहते हैं। जैसे आज मैं सोच रहा हूँ कि भाई मैंने अपने जनरेटर्स की बी चेक करानी है। बी चेक कराने के लिए क्या कहते हैं, मैं मांग रहा हूँ कोटेशन। कोटेशन क्या होता है? कोटेशन का मतलब है कि उसके बारे में उसका रेट मैं लेना चाहता हूँ, मैं मार्केट से उसके बारे में रेट पता करना चाहता हूँ। तो ये मैं मेल किस किस को लिखूंगा, ये मेरे वेंडर्स हैं या जितने जो भी मेरे जिनसे मैं अपना काम कराता हूँ या जो कोई दुकानदार है उसको हम लिखते हैं। तो उसको लिखते हैं quotation of DG DG B check. ये आपका हेडिंग आ गई, ये सब्जेक्ट हो गया। अब इस सब्जेक्ट को आपने कैसे लिखना है, सबसे पहले क्या होता है कि भाई सबसे पहले आपको किसको मेल लिखना है, आपने मेल लिखना है। एक मैं आपको एक नाम है कि भाई डियर मिस्टर राजन, एक राजन है जो कि इस चीज़ में डील करते हैं। तो या राजन की जगह आप कोई और नाम भी ले सकते हैं, राजन की जगह जो भी आप संजय या कोई भी आप नाम ले चा, लेना चाहें तो वो आप नाम रख सकते हैं। तो मैं अपना लिख रहा हूँ मिस्टर राजन। मिस्टर राजन कौन है? मिस्टर राजन एक मेरे वेंडर हैं। तो उनको एक तो सबसे पहले उनको डियर लिखना चाहिए कि डियर मिस्टर राजन। आप मिस्टर राजन नहीं लिखेंगे, dear mister Rajan. Dear mister Rajan लिखेंगे तो डियर मिस्टर राजन आ गया यहाँ पे। डियर मिस्टर राजन, अब उसके बारे में हम क्या बताना चाह रहे हैं, डियर मिस्टर राजन को हम क्या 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 बता रहे हैं? डियर मिस्टर राजन को बता रहे हैं कि we hereby request you, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, please provide us the lowest rate of 1500 K V A D G set B check.
मतलब मैं चाहता हूँ कि भाई मेरा जो बी चेक है, जनरेटर की बी चेक है, उसके लिए मेरे को एक लोएस्ट रेट मिले मार्केट से। तो वो मैं राजन को बताया कि भाई we have request you please provide us the lowest rate of fifteen hundred hundred K V A D G set. आपने जो डीजी सेट है उसके बारे में यहीं पे अपना एक सिंबल दे देना है कि भाई मैं इस बारे में इतने के वी ए के जनरेटर सेट के बारे में एक वो लेना चाह रहा हूँ बी चेक अब क्या है, अब उसके बाद जो डीजी सेट है उसकी आपको पूरी डिटेल देनी होगी, ताकि मतलब ये कंफ्यूजन ना रहे कल को वो किसी और चीज़ के, तो आपको हर एक चीज़ के बारे में माइन्यूटली, ये मैं आपको फिर एक बार बताना चाह रहा हूँ कि माइन्यूटली आप हर एक चीज़ की डिस्क्रिप्शन दें। जैसे मैंने कहा मेरा जो model model number of the DG set is A B C D, A B C D मैंने वैसे लिख दिया, इसकी जगह आप जो भी दें, किर्लोस्कर है या जो भी आपका डीजी सेट मॉडल नंबर है, किर्लोस्कर है या सुधीर का है, जो भी आपने देना वहाँ आपने देना model number of DG set is this much. फिर क्या है उसके बाद full stop, manufacturing date of the set is, जो आपका जब सेट आपके वहाँ आता है, जन, जनरेटर सेट आता है, तो उसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट दी होती है, उसमें सारी चीज़ें दी होती है, तो वो भी आपने लिखना है कि भाई manufacturing date of the set is twelve nine two hundred ten जो भी है, and make of the generator is Kirloskar. जो आपने यहाँ पे हर एक चीज़ को अंडरलाइन, ये पूरे तरह से हर एक चीज़ को आप विस्तार से बताएंगे तो वो जो आगे जो आदमी मेल देख रहा है आपका, वो हर एक चीज़ को आपकी समझ जाएगा। नहीं तो फिर वो फ़ोन करे ये क्या लिखा है जी, ये क्या चीज़ चाहिए आपको, तो वो बताइए मेरे को। फिर उसके बाद आपने बताना है what will be the GST on the product. आप जब बी चेक दे रहे ले रहे हैं उस आदमी से, कि वेंडर से अपने ले रहे हैं, तो उससे पूछना है कि भी आपने इस पे जीएसटी कितनी लगेगी। जीएसटी हर एक चीज़ में जीएसटी जब भी आप बिल लेंगे तो जीएसटी लगेगी। GST what is the what will be the GST on the product, this this is important. What is the courier charges of the same. अगर आप कोरियर से उसको मंगा रहे हैं या वो अपना उसका आदमी लेके आ रहा है, जो उसके पैकिंग के चार्जेस है या कोरियर के चार्जेस हैं, वो आपको इसमें ज़रूर मेंशन करने चाहिए कि भाई what is the courier charges of the same, ताकि आप जब अपने बॉस को बताएं तो पूरी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि भाई मेरी बी चेक कॉस्ट की बी चेक की ये कॉस्ट आई थी, उस पर जीएसटी ये लगा, कोरियर चार्जेस ये लगा। तो आप, क्योंकि एक आप जिम्मेवार आदमी हैं, जब आप काम कर रहे हैं, आप सुपरवाइज़र या इंजीनियर बन गए तो आप एक जिम्मेवार आदमी हैं, आपको अपनी पूरी जिम्मेदारी निभानी है। Please quote the complete rates inclusive of all. ये मैं कहता हूँ कि भाई आपने जो रेट कोट कर रहे हैं उसमें inclusive of all, inclusive of all में क्या है कि जीएसटी कितना लगेगा, कोरियर चार्जेस कितना लगेगा, और आपका जो और चार्जेस कोई भी होंगे तो वो आप इसमें मेंशन कर देते हैं। I shall be thankful to you, please do the needful at the earliest. मैं आपका बड़ा आभारी रहूँगा, आप इस काम को जल्दी से जल्दी अंजाम दीजिए। Thank you and thanks and regards. आपने अपना जो भी देना है थैंक्स एंड रिगार्ड्स, और फिर नीचे साइट इंजीनियर करके आप अपना यहाँ पर तो मेल हमारे <clears throat> जब भी आप हम एक प्रोफेश जब भी हम एक प्रोफेशनल काम करते हैं तो आप ये देखिए कि आपकी जो एक लाइन लिखी हुई है उसका एक मतलब इतना होना चाहिए कि भाई अगले आदमी को ये पता चल जाए कि आप क्या लिखना चाहते हैं, किसके बारे में लिखना चाहते हैं और क्या उसकी कॉस्ट पर। हर एक चीज़ को इम्प्लिकेट होती है। मतलब आपका जब बॉस आपसे पूछेगा, हाँ जी बताइए कि भाई उसकी जीएसटी कितनी है, उसका कुरियर चार्जेस कितना है, उस आदमी ने क्या चार्जेस लेना था, ये आपने कहाँ कहाँ मेल लिखा, तो ये आपको हर एक चीज़, ये Skilled Hindustan में हम इन सारी चीज़ों को आपको सिखाएंगे, सारी चीज़ें कवर कराएंगे। आप हमारा कोर्स ज्वाइन करिए, हम आगे इसमें आपको और बताएंगे। मेल आपको किस, आपके यहाँ कि, किस तरह की कोई तकलीफ़ आ गई है, आप साइट इंजीनियर हैं, आपकी तकलीफ़ आ गई, कोई बेसमेंट में पानी भर गया या लाइट नहीं जल रही या ट्रांसफार्मर में ऑयल गर्म हो रहा है, उसको डिहाइड्रेशन कराना, ये सारी चीज़ों के बारे में आपको जानकारी जब होती है और आप मेल लिखना चाहते हैं, क्योंकि सुपीरियर आजकल समय ये हो गया, हर एक आदमी, हर एक इंजीनियर के पास अपना लैपटॉप होता है। जो बॉस है आपका वो टेलीफोन पे बात नहीं सुनेगा, वो हमेशा कहे हाँ भाई मेरे को मेल लिख दो। आपको मेल लिखनी आनी चाहिए, आपको ये पता चलना चाहिए कि आप कैसे अपनी चीज़ को एक्सप्लेन करेंगे ताकि जो अगला आदमी जो आपकी चीज़ें सुन रहा है या देख रहा है या मेल सुन देख रहा है, उसके आपको उसके उसको हर एक चीज़ आपके बारे में पता चलनी चाहिए कि भाई क्या तकलीफ़ है, कैसी तकलीफ़ है, उसमें कितना पैसा इम्प्लिकेट होएगा, क्या हम क्या उसकी रेमेडी कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, हम इसके बारे में अगली एक मेल और दिखाएंगे आपको जो कि बेसमेंट में पानी भर गया, तो हम कैसे उसको अपना बताएंगे अपने बॉस को। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, थैंक यू।